हलो दोस्तों, हौरर स्टोरी हिंदी में आपका स्वागत है दुनिया भर में कई ऐसे रहस्यमी प्लेसेस हैं जो लोगों का ध्यान अपनी और आकर्शित करते हैं इन प्लेसेस से जुड़े रहस्यों को आज तक सुलजाया नहीं जा सका ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे ही आठ रहस्यमी जगहों के बारे में जहां होने वाली संदिक्त और अजीबो गरिब घटनाओं ने इन जगह को मशूर बना दिये ऐसा ही एक प्लेस अमेरिका के कोलोराडो राज्य में इस्थित सान लुईस वैली है जो न्यू मैक्सिको के कुछ हिस्सों तक पहली है आठ जार वर्गमील छेत रफल वाली यह वैली एक्सोचानवे किलोमेटर लंबी और एक्सोचानवे किलोमेटर चौड़ी है जहां पर रहस्यमी आकरितिया दिखाई देती है वहीं इस जगह पर पालतू जानवरो को मारने की घटनाए आए दिन सामने आती है इसके अलावा जानवरों के शरीर में घाव दिखाई देता था वहीं कई बार शरीर के अंग भी गायब हो जाते हैं लेकिन खून की एक भी बुन दिखाई नहीं देती है ऐसा कहा जाता है कि इन सब के पीछे एलियन्स का हाथ है इसके बारे में जूडी मैलोसीन नाम की एक महिला ने कहा था कि वह साल 2000 से अब तक 50 से जादा यूफो को यहां उतरते हुए देख चुकी है हाला कि इन घटनाओं के पीछे एलियन्स है या कुछ और ये अभी तक रहस्य ही है दूसरी जगा है ब्रिज वाटर ट्राइंगल अमेरिका के पोस्टन में इस्थित ब्रिज वाटर ट्राइंगल का रहस्य भी आज तक सुलज नहीं पाया है दो सवर किलोमेटर में फैले इस छेत्र में कई विचित्रों और रहस्य में जीव और रोशनी दिखाई देती है इस छेत्र में कभी लंबे बालो वाले वानर तो कभी कुत्ते के साथ लाल आखो वाला व्यक्ति दिखाई दे रहा है वहीं कई बार रहस्य में ब्लैक हेलिकाप्टर को भी देखा जा चुका है तीसरी जगह को दानवो का समुद्र भी कहा जा सकता है इसे डेविल्स या ट्रैगन का ट्राइंगल कहते हैं यहाँ प्रशाद महासागर में ठेक उसी तरह की पहली बना हुआ है जैसा अट्लांटिक में बर्मूडा जपान सरकार इस छेत्र में मचवारों को फिशिन करने से मना कर चुकी है लेकिन यहाँ पर विचित्र रोश्नी, वस्तुएं और मानवाकृतिया दिखाई देती है रहस्य में ठंग से लोग यहाँ गायब हो जाते है बताया जाता है कि जपान की सरकार इस छेत्र की घटनाओं की सत्यता जाशने के लिए एक टीम को शिप कैउ मारू नंबर फाइब में भेजा था लेकिन क्रू मेंबर और 31 लोगों समेथ यहाँ गायब हो ज़िए चौती जगा है इंगी कुनी लेक इंगी कुनी लेक कानादा के कीवली क्रीजर में नूना वुट में कैजान नदी से लगी हुई है इस जिल के बारे में एक मिथक प्रशली था ऐसा कहा जाता है कि सन 1930 में इसके किनारे बसे गाउं के सारे लोग अचानक कायब हो गये इसके बाद उनका पता नहीं चल सका इस काउं की अबादी लगभाग उस समय दो हजार रही होगी माचवी जगा है बर्मूरा ट्राइंगल आप सभी ने बर्मूरा ट्राइंगल का नाम जरूर सुना इस जगा पर आज तक सबसे अधिक संख्या में शिप और प्लेन गायब होए ब्राजिल के टट से करीब 300 किलोमेटर दूर इस्थे इस छेत्र के एरिया लगभाग 13 लाख वर्ग किलोमेटर से 15 लाख वर्ग किलोमेटर तक है इस छेत्र में इस प्रकार के रहस्यमय गटना क्यों होती है इसका पता नहीं चल सका हाला कि वैग्यानिकों का कहना है कि इस छेत्र में radiation की विसंगती के कारण ऐसा होता है क्योंकि यह वह इस्थान है जहां प्रित्वी के अंदर की Van Allen radiation built अन्यग्रहों के सबसे नज़्दीक होती है इसके कारण इस छेत्र में radiation की तीवरता बहुत अधिक हो जाती है चटवी जगा है Point Pleasant पॉइंट प्लेजेंट अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया राज्य में एक छोटा कजबा है यहाँ ओहियो और कन्हवा नदियों के संकम इस्थल है वेस्ट वर्जीनिया के इस छोटे से कजबे को लोगों के लिए नुवंबर 1966 से दिसेंबर 1967 तक एक रहस्यमई प्राणी डराता रहा इस साथ फिट लंबे व्यक्ति का सीना काफी चोड़ा था लोग उसे मोट मैन कहते थे उसकी धतक्तिव होई आखें होती और दस फिट लंबे बाल जमीन तक लटकते दिखते थे यह कई लोगों को दिखाई देता रहता था 15 दिसंबर 1967 को सिल्वर ब्रिज धरने से 46 लोगों की मौध हो गए इसके बाद मोट मैन फिर कभी दिखाई नहीं दिये साथ फिजगा है पेनिंटन ट्राइंगल यह ट्राइंगल अमेरिका के साथ वेस्टन वेर्मॉंट के ग्लास टेन्बरी मौटेन के मत्य में हिस्ति थे इस इलाके में बड़े पैरो वाली मानव आकरतियां विजित्र आवाजें और रोश्नी दिखाई देती अमेरिकी इसे शापित इलाका मानते यहां तक कि यह भी कहा जाता है कि यहां पालो वाला जंगली इनसान खूंता है और जंगलों में कई रहस्यमई जानवर दिखाई देते इस शेत्र से अब तक कई लोग गायब हो चुके और सबसे आगरी रहस्यमई जगा है Michigan Triangle Michigan Triangle अमेरिका की पाँच सबसे बड़ी जीलों में से एक है जो 307 मिल लंबी और 188 मिल चौड़ी है लेक Michigan Irinais, Michigan Indiana और विसकनासिन राज्य तक पहली है इस लेक में अब तक 40 प्लेन लापता हो चुके है प्लेन कैसे लापता हुए यह रहस्य ही है इस छेत्र में आए देन रहस्य में आकरितियां दिखाई देती है तो दोस्तों ये थे धर्ती के 8 सबसे रहस्य में प्रेसेस जिनके रहस्य अब तक अंसुल जें आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कवेंट करकी ज़रूर बता और इस वीडियो को लाइक शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगें